मैं हूं Sanjeev Paliwal. आज मैं आपके लिए जो किताब लेके आया हूं वो किताब है Jacinta Kerketta की। कि नया कविता संग्रह उनका आया है, प्रेम में पेड़ होना। तो मुझे लगा जसिंता की जैसी शख्सियत है और आजकल जैसा माहौल चल रहा है, उन दोनों को मिला जुला कर जो है हम यहाँ पर इन कविताओं का आनंद लेते हैं। तो ये पेड़ों को समर्पित है। Jacinta Kerketta जो हैं, अगर आपने जसिंता के बारे में जाना हो तो जसिंता जो हैं वो jharkhand की रहने वाली हैं और पेड़, प्रकृति, आदिवासी मुद्दों और इनके ऊपर समाज पर बड़ी बेबाक टिप्पणी करती हैं अपनी कविता के माध्यम से। और इन्होंने इसका एक भूमिका लिखी है। भूमिका के कुछ हिस्से अगर मैं आपको सुनाऊं तो आप कहेंगे उनकी शख्सियत को समझ पाएंगे। इसको मैं पूरा तो नहीं पढ़ूंगा, थोड़ा सा पढ़ता हूं इस हिस्से में कि बहुत से लोग मिलते हैं और वे कहते हैं कि वे प्रेम से डरते हैं और अंत में जाकर जहर हो जाता है। मैंने हमेशा सोचा कि प्रेम अपने आप में कैसे जहर हो सकता है। जब हम उसमें थोड़ा थोड़ा स्वार्थ, लालच, ईर्ष्या, घृणा, हिंसा, बेईमानी मिलाते हैं तब वो गायब हो जाता है और अंत में जीवन जहर होने लगता है। प्रेम को धैर्य से ही सींचा जा सकता है और ये मैंने उन साथियों से सीखा जो हमेशा पेड़ की तरह खड़े रहे मेरे जीवन में। न मेरे जीवन में कोई दखल देते हुए, ना कोई अधिकार जताते हुए, ना बदले में मुझसे कुछ मांगते हुए। मैंने सीखा कि ऐसे रिश्ते दुनिया में संभव हैं। आदिवासी जीवन दर्शन और दुनिया हमें ऐसी दुनिया से जोड़े रख सकती है जहां बेशर्त प्रेम संभव है, जहां सम्मान, परवाह, आजादी और स्वीकार्यता हो, जहां हम बढ़ सकते हैं अकेले अकेले पर साथ साथ। और आखिर में जसिंता कहती हैं कि अंत में इतना ही कि जीवन से प्रेम के खो जाते ही कविताएं भी एक दिन खो जाएंगी। वे सिर्फ और सिर्फ प्रेम की ताकत के कारण ही बची हुई हैं। कविताओं ने मुझे बेहतर इंसान बनाया है और ये विश्वास भी दिलाया है कि प्रेम में पेड़ होना संभव है। बड़े कमाल की बात की है ना उन्होंने। चैनपुर गुमला jharkhand में रहती हैं वो और आदिवासियों के बीच में ही काम करती हैं। वहीं से वो आई हैं, वहीं से उनकी परवरिश हुई है, लेकिन दुनिया में वो अलग जगा रही हैं। अब पहली कविता इस संग्रह की, प्रेम में पेड़ होना, आप सुनिए। इसका शीर्षक है प्रेम में दो हो जाना। <clears throat> प्रेम में आदमी क्यों एक हो जाना चाहता है? अपनी भिन्नता के साथ क्यों दो नहीं रह पाता है? इस एक की चाहत में वो प्रेम को हथियार में बदलता है और जीवन भर अपने साथी पर हमला करता है। प्रेम कहां उसकी ताकत बन पाता है। इधर देश के प्रेम में कुछ लोग सबको एक कर देना चाहते हैं।
जो एक ना हो पाए वे मारे जाते हैं। प्रेम के नाम पर सबको एक करने की चाहत में वे मनुष्य भी नहीं रह पाते हैं। हम प्रेम में हमेशा दो बने रहे, धीरे धीरे जाना और हर बार एक दूसरे को अद्भुत पाया। एक दूसरे की ताकत को सराहा, कमियों को रास्ता दिखाया, हमारे रास्ते अलग रहे पर हम साथ चले। कभी कभी लगता है वो मुझे मुझसे ज़्यादा जानता है। मैं खुद को ठीक से जानने के लिए उस तक जाती हूँ और वो खुद को जानने के लिए मुझ तक आता है। है ना कितनी अद्भुत कविता Jacinta Kerketta की। कितनी आसानी के साथ उन्होंने बयां किया है प्रेम को कि प्रेम में दो हो जाना। अगली कविता एक और सुनाता हूँ मैं आपसे। प्रेम जब पेड़ हो जाता है, प्रेम में होकर भी तुम क्यों प्रेमी की तरह नहीं लगते? प्रेम में होकर भी तुम क्यों प्रेमी की तरह नहीं लगते? वो कहता है, प्रेम में कोई पेड़ हो जाए, फिर उसका प्रेमी भर होना बहुत छोटा होना है। तुम छोटी चिड़िया की तरह लगती हो, रोज कहीं ना कहीं उड़ जाती हो। मैं पेड़ की तरह यहीं खड़ा रह जाता हूँ, सिर्फ़ तुम्हारे लौटने का इंतज़ार करता हूँ। तुम लौट कर आती हो, बहुत चहचहाती हो और मैं चुपचाप सुनता हूँ। आहा, क्या बात है। इसको फिर से सुनिए। प्रेम में होकर भी तुम क्यों प्रेमी की तरह नहीं लगते? वो कहता है, प्रेम में कोई पेड़ हो जाए, फिर उसका प्रेमी भर होना बहुत छोटा होना है। तुम छोटी चिड़िया की तरह लगती हो, रोज कहीं ना कहीं उड़ जाती हो, मैं पेड़ की तरह यहीं खड़ा रह जाता हूँ, सिर्फ़ तुम्हारे लौटने का इंतज़ार करता हूँ, तुम लौट कर आती हो, बहुत चहचहाती हो और मैं चुपचाप सुनता हूँ। पर एक दिन चिड़िया नहीं लौटी, कहीं मर गई फिर। फिर मैं भी धीरे धीरे मर जाऊँगा। पुरखों की आत्माओं के बीच होगी वो जहाँ कहीं वहीं उससे मिल जाऊँगा। उन सारे लोगों के बारे में क्या कहोगे जो अपने हिस्से का प्रेम करते हैं मुझसे? वे सब जो अपने हिस्से के प्रेम में करते हैं तुमसे, वे सब जो अपने हिस्से का प्रेम करते हैं तुमसे, उनका भी कृतज्ञ हूँ मैं। आसान नहीं होता प्रेम करना। धरती उनके ही प्रेम से बची हुई है। बहुत देर उसे देखती हूँ, सोचती हूँ आदिवासी दुनिया में कैसे प्रेम भी पेड़ हो जाता है। है ना दोस्तों? कितनी कमाल की बात Jacinta Kerketta ने की है और पेड़ के माध्यम से कैसे उन्होंने प्रेम को समझाया है। इसीलिए इस कविता संग्रह का नाम है प्रेम में पेड़ होना और ये राजकमल पेपर बैग से आया है। एक सौ साठ रुपए का है। अद्भुत कविताएँ, छोटी छोटी सी कविताएँ हैं और वो कविताएँ क्या कहती हैं? अभी दो कविताएँ मैंने आपको प्रेम से जुड़ी हुई सुनाई। अब आप जंगल पे चलते हैं, हम जंगल पे। ये जंगल प्रतिरोध क्यों करता है? हम सुनते हैं आदिवासी जो है विरोध करते रहते हैं कि वो कहते हैं उनकी जमीन पे कब्जे किए जा रहे हैं, उनके इलाकों में लोग घुस रहे हैं। तो सुनिए, जंगल प्रतिरोध क्यों करता है? Jacinta Kerketta क्या कहती हैं? वो ना बोता है ना काटता है, खाली बोरा लेकर चला जाता है, गांव में बैठ जाता है, महज दस रुपए के हिसाब से हाड़ तोड़ मेहनत से उपजाया सारा धान बटोर लेता है। वो गांव को आज भी अपनी गांठ में बांध कर रखता है। उधर ऊंची कीमत पर शहर को बाजार बंधक बनाता है, इधर सस्ते में हर गांव को बनिया साहूकार बंधक बनाता है। बंधक गांव जब आवाज उठाता है तो ये देश समझता है जंगल सिर्फ प्रतिरोध करता है। है ना, कितनी कमाल की बात। अगली कविता सुनिए, जमीन। बात तो जमीन की ही होती है, बात तो अपने रिसोर्सेज की होती है। आदिवासी क्या कहता है? प्रतिरोध करता है तो क्यों करता है? अपनी जमीन को बचाने के लिए, अपने पेड़ पौधों को बचाने के लिए, अपनी संस्कृति को बचाने के लिए। सुनिए, पुरखे जब खेत बना रहे थे, पुरखिन भी मेड़ बांध रही थी, उनके लिए भात रींद रही थी, पुरखों के साथ साथ वे भी पसीना बहा रही थी, अपना खून जला रही थी। पुरखों के साथ साथ पुरखिनों ने भी एक खेत बनाने में अपना खून पसीना बहाया, पर उसके हिस्से में जमीन का कोई टुकड़ा कभी नहीं आया। आज भी स्त्रियां जल जंगल जमीन बचाने की लड़ाई में सबसे आगे रहती हैं, ये जानते हुए भी कि हर हार जीत के बाद वही रह जाएंगी सबसे उपेक्षित। पीढ़ियों के लिए जमीन सहेज भी लें तब भी इस धरती पर उनके हिस्से की जमीन कहीं नहीं है। वे सबके हिस्से की जमीन बचाने के लिए लड़ती हैं और खुद आजीवन हवा में टंगी रहती हैं। कितनी बड़ी सच्चाई है ये। जसिंता, आपको पता है, झारखंड की रहने वाली हैं, वहीं जंगलों में काम करती हैं और कविताएं कहती हैं, बहुत खूबसूरत कविताएं कहती हैं। छोटी सी तीन लाइन की कविता है, देखिए, स्त्री। उन्हें ऐसा लगता है कि वे घर संभालते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि वे घर संभालते हैं, पर असल में वे अपना सर संभालते हैं। स्त्री उनका सर और घर दोनों संभालती है। <laughs> क्या बात है। स्त्रियों पे बहुत सारी कविताएं हैं इस संग्रह में। जब पेड़ उखड़ता है, ये कविता सुनिए आप। <clears throat> जंगल से गुजरते हुए उसने ओक की पत्तियों को चूमा, जैसे अपनी मां की हथेलियों को चूमा। कहा, ये पेड़ है, मेरी मां का हाथ पकड़कर बड़ा हुआ है, इसके पास आज भी उसका स्पर्श है। जंगल का हाथ पकड़कर मेरे पुरखे भी बड़े हुए हैं।
वे नहीं हैं, पर ये आज भी वहीं खड़ा है। इसने मेरे पुरखों की स्मृतियों और स्पर्शों को बचा कर रखा है। उन्हें महसूस करने के लिए मैं इन्हें छूता हूँ, चूमता हूँ, इनसे प्यार करता हूँ। एक पेड़ के उखड़ने से पेड़ एक बार ही उखड़ता है, पर उससे जुड़ा आदमी दो बार उखड़ता है, एक बार अपनी ज़मीन से और दूसरी बार अपनों की स्मृतियों के स्पर्श से। है ना कमाल? आह, क्या बात है Jacinta Kerketta जी। अब ये कविता का शीर्षक है हिंसा। सुनिए। हम अपने रास्ते जा रहे थे, अपनी तरह जी रहे थे, तुम भी अपने रास्ते जा रहे थे, अपनी तरह जी रहे थे। तुमने हमें देखा, हमारा रंग काला है। काला रंग बुराई का प्रतीक है, ऐसा तुमने शास्त्रों में पढ़ा था। तुम डरे, हम पर टूट पड़े, हमने जाना तुम हिंसक हो, हमने भी बलुआ निकाल लिया। देखो, तुमने हमें प्रतिरोध में अपनी तरह हिंसक बना दिया। हम्म। दूसरी कविता हिंसा के नाम से ही है। क्या होता अगर तुम हमसे मिलने आते, बात करने, हम आँगन में चटाई बिछा देते, तुम्हारे हाथ धोते, हालचाल जानने के बाद कुछ खा पी लेने को पूछते, शाम तक रुक जाते तो आँगन में मांदर निकाल लाते और हड़िया भी। रात तक रुक जाते तो मुर्गा रांधते, फिर कोई गीत गाते, हम बरामदे में चटाई बिछाकर सो जाते और तुम्हें सबसे अच्छी खाट देते। पर तुम शास्त्र पढ़कर आए थे, तुम हमें ना पढ़ सके। तुम डरे, हम पर टूट पड़े, हमने जाना तुम हिंसक हो, हमने भी बलुआ निकाल लिया। देखो, तुमने हमें प्रतिरोध में अपनी तरह हिंसक बना दिया। समझिए, समझना पड़ेगा इन कविताओं को। मनुष्यता, ये आखिरी कविता सुना रहा हूँ मैं, मनुष्यता। हमने सोचा सभ्यता के विकास के साथ उन्होंने अपने बड़े हुए नाखून कायदे से कटवा लिए होंगे। हमने सोचा सभ्यता के विकास के साथ उन्होंने अपने बढ़े हुए नाखून कायदे से कटवा लिए होंगे, पर वे बढ़े नाखूनों के साथ आए, हमने तब भी मनुष्यता दिखाई। ये सोचते हुए कि ये उन्हें बदल देगी, पर उन्होंने अपने नाखून आगे बढ़ाए और हमारी मनुष्यता की पीठ खरोंच डाली। ये हैं Jacinta Kerketta, प्रेम में बड़े होना, ये उनकी कविताएँ हैं। जसिन, अब इसके पीछे फ्लैप पे लिखा हुआ है, मैं थोड़ा पढ़ के सुना देता हूँ तो आपको जसिंता के बारे में आइडिया हो जाएगा। Jacinta Kerketta की ये कविताएँ जैसा कि स्वाभाविक है, उस प्रेम की कविताएँ नहीं हैं जो केवल दो व्यक्तियों के बीच होता है। ये कविताएँ उस प्रेम पर केंद्रित हैं जिससे समग्र सृष्टि को संबल मिलता है। वो प्रेम जो मनुष्य का प्रकृति से है, वो प्रेम जो प्रकृति बिना किसी प्रतिसाद की कामना के समूची मानवता को देती है। ये कविताएँ उस क्षुद्रता को भी संबोधित हैं जिसका प्रदर्शन हम प्रकृति के उस प्रेम का अन्यायपूर्ण बंटवारा करके करते हैं।
जसिंता ने बहैसियत कवि और बहैसियत व्यक्ति इस प्रेम के वैभव को बहुत नज़दीक से देखा और आत्मसात किया है। इसी प्रेम के चलते उन्होंने आदिवासी जन की पीड़ा और प्रकृति के आर्तनाद को अपनी कविता में लगातार जगह दी है। प्रेम क्यों नहीं बहुतों से हो सकता है? बहुत सारे लोगों, बहुत सारे बच्चों, स्त्रियों, पेड़ पौधों, नदी, झरनों, पहाड़ों और पूरी धरती से वे सही ही पूछती हैं। तो ये कुछ कविताएँ हैं, आप पढ़ सकते हैं इस कविता संग्रह से। यकीन मानिए आपको आनंद आएगा। अगर आप इंसानियत में विश्वास करते हैं, मनुष्यता में विश्वास करते हैं, प्रेम पर आपका विश्वास है, तो आपको ये कविताएँ जरूर पढ़नी चाहिए।